Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार उद्यमी योजना के बारे में। दोस्तों इसके अंतर्गत जो है बिहार सरकार के द्वारा आप लोगों को जो यहाँ पे 10 लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है, जो कि आप लोगों को रोजगार करने के लिए दिया जाता है। अगर आप स्वरोजगार करना चाहते हैं, ऐसे में दोस्तों आप लोग जो है 10 लाख रुपए तक का यहाँ पे जो है लोन ले सकते हैं, जिसमें कि आप लोगों को 5 लाख रुपए अनुदान मिलेगा। यानी कि 10 लाख रुपए में सिर्फ 5 लाख आपको जो यहाँ पे वापस करना होगा, बाकी का 5 लाख जो है आप लोगों को यहाँ पे दे दिया जाता है सरकार के द्वारा। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो udyami yojana चलाई जा रही है। अब आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं कि अभी फिलहाल किनके लिए जो यहाँ पे udyami yojana चलाई गई है, कौन-कौन लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद आपको पूरा डिटेल में जानकारी देंगे कि किस प्रकार से यह योजना चलाई जा रही है, आपको आवेदन किस प्रकार से करना है, सब कुछ हम जो है आपको जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो।
udyami yojana के बारे में जानने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आप लोग जब आइएगा ytrishi website पे, आपको जो यहाँ पे गूगल में टाइप करना है ytrishi, जैसे आप ytrishi type कीजिएगा आपको ये वेबसाइट मिल जाएगा। आपको जो इस वेबसाइट पे चले आना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे दोस्तों कि मुख्यमंत्री उद्यमी अनुदान योजना 2021 आपको जो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, अगर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, यानी कि अगर आपको जो है यहाँ पे क्लिक नहीं हो पा रहा है, तो आपको जो मुख्यमंत्री उद्यमी अनुदान योजना सेम टू सेम या फिर मुख्यमंत्री आप यहाँ पे जो है टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे जो आप लोगों को सर्च का आइकन मिलेगा, यहाँ पे आप टाइप करके जो है सर्च भी कर सकते हैं, आपको जो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप लोग का जो है एक पोस्ट ओपन होकर चला आएगा। जैसा कि यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपका जो एक पोस्ट ओपन होकर चला आया है। यहाँ पे आप देख पाओगे दोस्तों की सारी जानकारी दी गई, जिसमें कि बताया गया कि 10 लाख में सिर्फ जो है 5 लाख ही आपको जो यहाँ पे वापस करना है, बाकी जो 5 लाख होगा वो आपको जो यहाँ पे मिल जाएगा। अब योजना का उद्देश्य क्या है उसके बारे में यहाँ पे जानकारी देगा। तो यहाँ पे बताया गया दोस्तों, मुख्यमंत्री उद्यमी यह योजना बिहार सरकार द्वारा चलाई जाने वाली एक ऐसी योजना है जिसके तहत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग को रोजगार देना है, यानी कि स्वरोजगार करवाने का जो यहाँ पे अवसर देना है। इस योजना के तहत सरकार बेरोजगार लोगों को जो है 10 लाख रुपए तक का जो है यहाँ पे राशि दे रही है, जो कि लोन के रूप में दे रही है, और 5 लाख रुपए जो है उनको यहाँ पे अनुदान के रूप में दिया जा रहा है। अब दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे अभी जो फिलहाल आवेदन हो रहा है, जैसा कि मैंने आपको कुछ दिन पहले जानकारी दिया था कि सभी के लिए जो यहाँ पे अनुदान के लिए आवेदन होगा, यानी सभी किसी भी कैटेगरी से आप आते हैं तो आवेदन कर सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल जो आवेदन शुरू किया गया वो सिर्फ जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, साथ में अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो आते हैं उनके लिए जो यहाँ पे आवेदन शुरू किया गया। तो अगर आप इनमें से किसी से भी आते हैं तो यहाँ पे आप आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद जब आप नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे बताया गया कि कितना आप लोगों को जो अनुदान मिल सकता है। तो मुख्यमंत्री उद्यमी इस योजना के तहत नया उद्यम शुरू करने के लिए जो है कुल मिलाकर 10 लाख रुपए तक की मदद मिलेगी। इसमें जो है परियोजना लागत 50% या अधिकतम 5 लाख रुपए तक का जो है अनुदान मिलेगा। यानी आप लोगों का जो लागत होगा उसका जो है आप लोगों का 50% दिया जाएगा। चाहे आपका वो लागत अगर 5 लाख रुपया है तो 2.5 लाख रुपया आप लोगों को जो यहाँ पे दिया जाएगा।
तीन लाख रुपया है तो वहाँ पे डेढ़ लाख रुपया आप लोगों को दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोगों को दिया जाएगा। डेढ़ लाख रुपया जो आप लोगों का रहेगा वो माफ कर दिया जाएगा और तीन लाख जो आप लोगों को मिलेगा उसमें डेढ़ लाख आपको जो सरकार को वापस करना है। यहाँ पे पैसा किस प्रकार से वापस करना है उसके बारे में भी जानकारी दिया गया। तो यहाँ पे पैसा जो आप लोगों का वापस होगा दोस्तों वो जो चौरासी किस्त में होगा, यानी दोस्तों आप लोगों को जो यहाँ पे सात सालों में पैसा वापस करना है, चौरासी किस्त में आपको जो पैसा वापस करना है, जितना भी लीजिएगा उसका पचास परसेंट ही आपको जो यहाँ पे वापस करना है। तो ये जो है एक बहुत ही अच्छी बात है। जैसे आप नीचे करते हैं तो इसमें जो है लाभ किस प्रकार से मिलेगा इसके बारे में जानकारी दिया गया है। इससे मिलने वाली लाभ तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या लाभ मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे मुख्यमंत्री उद्यमी अनुदान योजना 2021 के अंतर्गत सरकार द्वारा उद्योग स्थापित करने के लिए 10 लाख रुपया मिल रहा है, तो ये जो है बड़ी बात है। उसके बाद यहाँ पे इस योजना का लाभ केवल अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लोग ले सकते हैं। अभी फिलहाल के लिए जो है इन्हीं के लिए आवेदन शुरू किया गया। उसके बाद इस योजना के माध्यम से बिहार सरकार उद्योग को प्रोत्साहन देने का प्रयास कर रही है, यानी उद्योग बढ़ाने का प्रयास कर रही है। यहाँ पे जो बेरोजगार लोग हैं उनका जो है दर में कमी लाने की बात कर रही है। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो ये योजना चलाया गया है। आप दोस्तों नीचे आइएगा तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताया गया कि, कि क्या आप लोगों का क्वालिफिकेशन होना चाहिए तभी आप जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है आवेदक को बिहार का अस्थायी निवासी होना अनिवार्य है। आवेदक अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति से होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता इंटरमीडिएट, आईटीआई, पॉलिटेक्निक या फिर समकक्ष उत्तीर्ण होना चाहिए। यानी अगर आप आईटीआई किए हुए हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं, इंटरमीडिएट है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पे पॉलिटेक्निक किए हुए हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आपका आयु जो होना चाहिए वो अठारह से चालीस वर्ष होना चाहिए, इससे ज़्यादा रहेगा तो आप जो यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाइएगा। उसके बाद इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक को अपने फर्म या कंपनी बनाकर उसका निबंधन कराना होगा। जैसा कि मैंने आपको जो यहाँ पे सात निश्चय योजना पार्ट टू में बताया था कि यहाँ पे आप लोगों का जो है फॉर्म बनाना होगा, आप लोगों को जो यहाँ पे कंपनी रजिस्टर करवाना होगा, तभी आप जो इसका लाभ ले सकते हैं। यानी कि दोस्तों आप लोगों का जो उद्यमी योजना के अंतर्गत आपका जो फॉर्म होगा, जो आप लोगों का कंपनी होगा, जो भी आप रोजगार करना चाहते हैं उसको जो है रजिस्टर करवाना होगा, तब आपको जो यहाँ पे लाभ मिलेगा। उसके बाद नीचे की जगह तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी दिया गया तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। नीचे आइएगा तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक आपको जो यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, फॉर ऑनलाइन अप्लाई जो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होगा, यहाँ से आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों का जो ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो मान लीजिए हमें जो रजिस्ट्रेशन करना है, क्योंकि आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको जो रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो रजिस्ट्रेशन पे आपको जो यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपका जो एक वेबसाइट ओपन होकर चलाएगा। कुछ इस प्रकार से आपका जो ये वेबसाइट ओपन होकर चलाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपको जो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से एक फॉर्म मिल जाता है। इस फॉर्म को सबसे पहले आपको जो यहाँ पे भरना होगा। दोस्तों मैं जो यहाँ पे आप लोगों को आवेदन करके नहीं दिखा रहा हूँ, इसलिए मैं जो आवेदन करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि जो है मैं यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाऊंगा। मैं जो अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति से नहीं आता हूँ। साथ में यहाँ पे आवेदन करने के लिए हमारे पास किसी का भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट नहीं है, तो मैं जो आगे का प्रोसेस आपको नहीं दिखा पाऊंगा। तो यहाँ पे जो जानकारी दिया गया, सबसे पहले आपको यहाँ पे भरना होगा अपना पहला नाम, यानी कि जो आप लोगों का नाम होता है उसको, उसके बाद मध्य का अगर बीच का नाम है तो डाल सकते हैं। उसके बाद लास्ट नेम, जैसे कि यहाँ पे आप लोगों का होता है राज और यहाँ पे कुमार, जैसे राजकुमार कोई लिखता है तो यहाँ पे राज डालना होगा और यहाँ पे कुमार डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का मोबाइल नंबर डालना है, जो भी मोबाइल नंबर होगा वो डाल दीजिएगा, क्योंकि मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको जो यहाँ पे आधार नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आवेदन का प्रकार, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा, अनुसूचित जाति से है तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं, अति पिछड़ा वर्ग तो वो जो है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ओटीपी प्राप्त करना है। ओटीपी प्राप्त करने के बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पे आप लोगों का आवेदन हो जाएगा। दोस्तों मैं आगे का प्रोसेस आप लोगों को नहीं दिखा पा रहा हूँ, इसके लिए जो है माफ़ कीजिएगा, क्योंकि मैं जो यहाँ पे आगे का प्रोसेस नहीं कर पाऊंगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप लोग जो udyami yojana का लाभ ले सकते हैं। और अगर आप जो यहाँ पे आवेदन करते हैं और यहाँ पे पाँच लाख रुपए तक का आप जो है स्वलागत दिखाते हैं तो आपको जो यहाँ पे पाँच दस लाख रुपया दिया जाएगा, जिसमें कि पाँच लाख रुपया आपको जो है यहाँ पे माफ़ कर दिया जाएगा और पाँच लाख रुपया ही आपको वापस करना है, वो भी चौरासी किस्त में आपको यहाँ पे वापस करना होगा, यानी कि सात सालों में जो है आपको यहाँ पे पैसा वापस करना होगा। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो ये अपडेट निकल के आ रही थी बिहार सरकार के द्वारा।
I hope दोस्तों मैंने आपको जानकारी दिया कि अभी जो है फिलहाल udyami yojana किन के लिए यहाँ पे लागू किया गया, कौन कौन लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं और किस प्रकार से आप लोग को जो यहाँ पे लाभ मिलने वाला है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।